राहुल गांधी मंगलवार को मानहानि मामले में सुल्तानपुर की एमपी एमएलए कोर्ट से जमानत मिल गई है। जमानत के बाद राहुल ने 25-25 हजार के दो बॉन्ड भरे। इसके अलावा इतनी ही रकम के दो लोगों ने उनकी जमानत ली। राहुल गांधी के खिलाफ यह मामला पांच साल पहले कर्नाटक में अमित शाह के खिलाफ की गई कथित अपमानजनक टिप्पणी से जुड़ा है। इसके बाद सुल्तानपुर के भाजपा नेता विजय मिश्र ने केस 4 अगस्त 2018 को राहुल के खिलाफ मानहानि का केस दायर किया था। कोर्ट में पेशी के लिए राहुल भारत जोड़ो न्याय यात्रा छोड़कर अमेठी से कार से सुल्तानपुर पहुंचे। राहुल अब अमेठी के फुर्सतगंज लौटेंगे और अमेठी से यूपी में पांचवें दिन की न्याय यात्रा शुरू करेंगे।